स्कॉर्पियो और कार से दो थाने की पुलिस ने भारी मात्रा में विदेशी शराब किया बरामद। प्रदेश में शराबबंदी के छह साल बीत गए, लेकिन शराब माफिया धड़ल्ले से शराब की खेप बिहार में ला रहे हैं। हाल ही में जहरीली शराब पीने से छपरा में सैकड़ों लोगों की जान गई। इसके अलावा सारण में भी पाँच लोगों की मौत हुई। लेकिन शराबबंदी वाले बिहार में माफिया शराब लाने से बाज नहीं आ रहे हैं। जगदीशपुर थाना क्षेत्र के सनहौल चेक पोस्ट पर पुलिस ने एक कार और स्कॉर्पियो को जांच के लिए रोका। ड्राइवर गाड़ी लेकर भागने का प्रयास करने लगा। पुलिस को शक हुई। पुलिस ने करीब 15 किलोमीटर तक पीछा कर एक कार को धर दबोचा। तलाशी लेने पर भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद हुई। हालाँकि समय रहते चालक मौके से फरार हो गया। जगदीशपुर पुलिस को चकमा दे स्कॉर्पियो चालक वहाँ से फरार हो गया। बताया जा रहा है कि जगदीशपुर थाना अध्यक्ष अमित कुमार ने इसकी जानकारी बाईपास टीओपी पुलिस को दी। पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए स्कॉर्पियो का पीछा किया, लेकिन सफलता हाथ नहीं लगी। तेज रफ्तार से भाग रही स्कॉर्पियो खाई में जा गिरी। रात होने की वजह से पुलिस को इस बात की खबर नहीं मिली कि स्कॉर्पियो खाई में जा गिरी है। सुबह बाईपास पुलिस ने खाई से रेस्क्यू कर कर स्कॉर्पियो को बाहर निकाला तो भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद किए। पुलिस ने स्कॉर्पियो से कई फर्जी नंबर प्लेट भी बरामद किए हैं। खाई में गिरे स्कॉर्पियो पुलिस का नंबर प्लेट लगाकर शराब की तस्करी कर रहे थे। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की छानबीन कर रही है। वहीं सिटी एसपी स्वर्ण प्रभात ने बताया कि आज सुबह करीब तीन बजे सिन्हौल चेक पोस्ट पर बंका की तरफ से आ रहे एक कार हुंडई एक्सेंट एवं एक स्कॉर्पियो दोनों शराब से लदे पुलिस की चेकिंग को देखते हुए भागने का प्रयास किया। कार को जगदीशपुर थाना द्वारा पीछा कर पकड़ लिया गया। भागने के क्रम में स्कॉर्पियो गाड़ी आगे जाकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। दोनों गाड़ी में एक ही ब्रांड के विदेशी शराब मिले हैं। फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेज स्थापित करते हुए अग्रतर कार्रवाई की जा रही है। भागलपुर से संवाददाता अभिषेक आनंद की रिपोर्ट।